Asslamoalaikum, hello everyone, welcome और welcome back to my channel. So आज से मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ 7 days Maggi challenge, जिसके लिए मैंने अपनी कम्युनिटी पर आप लोगों से पूछा था, तो आप लोगों में से 77% लोगों ने बोला था कि यस मुझे ट्राई करना चाहिए। तो आज है day 1, तो आज हम बनाएंगे बिना ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स और बिना ज़्यादा सब्जियों के maggi. सो देखते हैं कैसी बनती है। तो जिसके लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले एक पैन में ऑयल गरम कर दिया है और उसमें डाल दिया है गार्लिक थोड़ा सा, और एक हरी मिर्च मैंने यहाँ पर काट के डाल दी है। इसे हल्का सा सौटे करेंगे। अब इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज को फाइनली चॉप करके ऐड कर देंगे और इसे ट्रांसलूसेंट होने तक पकाएंगे। अब ये प्याज हमारी ट्रांसलूसेंट हो गई है, तो अब हम इसमें दो छोटे-छोटे मैंने टमाटर यहाँ पर चॉप करके रखे थे वो ऐड कर दिए हैं। अब इन्हें भी हम हल्का सा सौटे कर लेंगे। सो अब ये हमारे प्याज टमाटर अच्छे से सौटे हो गए हैं, तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसे भून लेंगे साथ में अच्छे से। अब यहाँ पर मैं बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ, क्योंकि maggi के टेस्ट मेकर में भी नमक होता है, तो ध्यान से नमक कम ही ऐड करें स्टार्टिंग में, और मिक्स कर दें सारी चीज़ों के साथ अच्छे से। अब मैं यहाँ पर इसमें एक कप भर के पानी ऐड कर रही हूँ। अब इसे ढककर पानी में बॉयल आने देंगे। अब ये देखिए पानी हमारा बॉयल हो गया है, तो हम इसमें अपनी maggi ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने 5 रुपए वाली 3 maggi ऐड की है। अब हम maggi को इस पानी में अच्छे से कुक होने देंगे। सो, अब ये हमारी maggi अच्छे से कुक होने लगी है, तो अब हम इसमें जो maggi के साथ टेस्ट मेकर मिलते हैं वो तीनों इसमें ऐड कर देंगे और maggi के साथ मसाले को अच्छे से मिला देंगे। और इस स्टेज पर मैंने चेक किया था तो maggi जो है गली नहीं थी सही से, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा पानी और ऐड किया है और इसे ढककर 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। अच्छा, आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपने कभी maggi 2 मिनट में बनाई है? मैंने तो कभी नहीं बनाई 2 मिनट में, आपने बनाई है क्या? सो अब देखिए यहाँ पर 2-3 मिनट हो गए हैं, तो maggi हमारी अच्छे से कुक हो गई है। अगर आपको ऐसे ही पसंद है थोड़ी पतली और सूपी सी maggi, तो आप इस स्टेज पर भी यहाँ पे कुकिंग रोक सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ी सूखी सूखी और ड्राई ड्राई maggi अच्छी लगती है, पानी मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर पानी सुखा लिया है। और अब मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी Maggi मसाला मैजिक, जो इस maggi में जान डाल देगा। सो आप ये एंड में ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पर मैं इसका एक पैकेट पूरा ऐड कर दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। सो बस ये हमारी गर्मा गर्म सी टेस्टी सी मज़ेदार सी maggi बनकर यहाँ पर तैयार हो गई है। मसाला डालने के बाद आपने गैस को ऑफ़ कर देना है। और देखिए ये maggi हमने सिर्फ घर में रखे इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाई है, सिर्फ प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन, और हमने कोई भी एक्स्ट्रा वेजीज और एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड नहीं किए हैं। और ये बहुत ही मज़ेदार masala maggi बनकर तैयार हो गई है। तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके लाज़मी बताइएगा कि ये maggi आपको कैसी लगी। और हाँ, आपको मुझे ये भी बताना है कि मैं नेक्स्ट जो करूँ डे 2 उसमें क्या बनाऊँ, ठीक है। तो आप मुझे सजेशंस भी दे सकते हैं।
सो ये maggi बनाएं, इंजॉय करें, कमेंट करें और LIKE करिएगा वीडियो को, और मेरे चैनल को SUBSCRIBE तो करना ही पड़ेगा। और आगे आगे मज़ेदार सी वीडियो देखने के लिए मैं फिर मिलूँगी आपसे किसी अमेजिंग सी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।